भाइयों नमस्कार। भाइयों ये जो आप खेत देख रहे हैं ये कोसा तेरह दो सौ पैंतीस का पेड़ी गन्ना है, ये देखिए। और इसमें जैसी कटाई होती चली गई वैसे ही इसमें पत्ती बखरेती चले गए। और इसमें जो है किसान भाई ने कोई भी खुदाई नहीं करवाई, ना नलाई, ये देखिए। और खेत बिल्कुल सपा है और आज इसमें भाइयों पानी चल लिया है खाद डालकर। तो भाइयों मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें कितनी दवाइयाँ डली हैं इस बार पहले पानी पर, और कौन सा इंसेक्टिसाइड है, कौन से माइक्रोन्यूट्रेंट इसमें डाले गए हैं। ये देखिए भाइयों। और इसमें तेरह दो सौ पैंतीस में पेड़ी गन्ना बहुत ही अच्छा फुटाव लेकर चलता है। ये देखिए कितना शानदार फुटाव लेकर चल रहा है अभी से ही। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। भाइयों चौदह कल्ले एक ही मेड़े में है इसमें। कोसा तेरह दो सौ पैंतीस में इतना ज़्यादा फुटाव होता है। इसमें भाइयों कोई से भी फुटाव की दवाई अलग से डालने की ज़रूरत नहीं होती। और ये कोसा तेरह दो सौ पैंतीस सिंपल विधि से है बुआई की गई थी पौधे गन्ने की, और इस बार ये पेडी है। तो भाइयों मैं दिखाऊंगा कि इन्होंने किसान भाई ने क्या क्या दवाई लगाई और कौन सा माइक्रोन्यूट्रेंट लगाए हैं। तो भाइयों इसमें ये देखिए इंसेक्टिसाइड तो लगाया है भाइयों कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड फोर परसेंट, ये देखिए। और ये इंसेक्टिसाइड है और ये शुरू की अवस्था में बढ़िया काम करता है गन्ने में, क्योंकि तेरह दो सौ पैंतीस में ज़्यादा इंसेक्टिसाइड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि इसमें बीमारी कम आती है। और दूसरा भाइयों इसमें लगा है जिंक सल्फेट, ये देखिए एरिस कंपनी का जिंक सल्फेट लगा है, तैंतीस परसेंट जिंक है। और इसमें ये लगा है भाइयों एरिस कंपनी का ही फेरस है, इसमें आपको चमक रहा होगा, और सल्फर है और मैग्नीशियम है। भाइयों इसमें और जो अगर आप माइक्रोन्यूट्रेंट शुरू की अवस्था में लगवा देते हैं, जैसे कि आपके गन्ना पौधा पेड़ी में पीलापन है ज़्यादा है और सफ़ेद सफ़ेद सी धारी हो रही है, तो भाइयों फेरस और मैग्नीशियम बहुत बढ़िया काम करते हैं, जिंक भी। इसलिए शुरू की अवस्था में माइक्रोन्यूट्रेंट ज़रूर लगवाने चाहिए। तो इसमें इन्होंने एक किलो बीघे का तो जिंक सल्फेट लगवाया है तैंतीस परसेंट, और दो किलो एक बीघे में नहीं, एक किलो दो बीघे में, एक किलो दो बीघे में ये फेरस सल्फर और मैग्नीशियम लगवाया है एरिस कंपनी का, ये देखिए।
फेमोमैग फेमोमैग लगवाया है इन्होंने। दो बीघे में एक किलो। मतलब और यूरिया है, ये भाइयों एक एकड़ से ज़्यादा का खेत है, क्योंकि इधर को बीज भी खड़ा है। तो इसमें दो बैग यूरिया डला है और एक एकड़ में फेमोमैग लगवाया है। ये जो है एरीज कंपनी का, इसमें फेरस सल्फ़र मैग्नीशियम, ये भाइयों एक एकड़ में तीन किलो डलेगा। और दूसरा जो डलवाया है इन्होंने जिंक तैंतीस परसेंट, ये भाइयों एक किलो एक बीघे में डलेगा और बहुत बढ़िया रिजल्ट आएँगे इसके। तो भाइयों आप अगर कोई दवाई शुरू की अवस्था में पहले पानी पर डालना चाह रहे हैं तो कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड सही है, लेकिन अगर तुम तुम्हारे खेत में कोई सा और बीज है जैसे ज़ीरो दो सौ अड़तीस या कोई सा और, तो भाइयों उसे हैवी डोज चाहिए दवाई की शुरू से ही। तो भाइयों इसमें पीलापन जो है ये सब ख़त्म हो जाएगा अगर आप माइक्रोन्यूट्रिएंट शुरू की अवस्था में डाल रहे हैं। और ये दिक्कत बहुत ज़्यादा आती है किसान भाइयों को, ये देखिए जैसे ये पौधा पीला सा चल रहा है, ये भाइयों अगर आप शुरू में ही माइक्रोन्यूट्रिएंट डाल दोगे सूक्ष्म पोषक तत्व, तो भाइयों बिल्कुल भी ये पीला होकर नहीं चलेगा। ये कोई रोग नहीं है, इसमें फेरस की और मैग्नीशियम की कमी हो जाती है, जिंक सल्फेट की। तो भाइयों अगर आप ये डाल लोगे सूक्ष्म पोषक तत्व तो भाइयों बहुत बढ़िया होके पौधा चलेगा। और तेरह दो सौ पैंतीस की एक खासियत है, अगर इसमें आप हल्के माइक्रो मतलब कि हल्का इंसेक्टिसाइड भी डाल लोगे तो भी ये गन्ना बहुत अच्छा हो जाता है। तो भाइयों आप शुरू की अवस्था में पहले पानी पर कौन से खाद दवाई डालते हैं और कौन सी आपके यहाँ पर वैरायटी ज़्यादा बढ़िया चल रही है, कमेंट में ज़रूर बताएँ। किसान भाई ने तो माइक्रोन्यूट्रिएंट भी लगा दिए पहले पानी पर ही और एक हल्का इंसेक्टिसाइड कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड। ये कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड पहले बहुत बढ़िया मानते थे किसान भाई, लेकिन ज़ीरो दो सौ अड़तीस में जैसे टॉप बोरर आना चालू हुआ तो कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड से बात नहीं बनी, इसलिए उसमें हैवी डोज लगाते हैं इंसेक्टिसाइड की। लेकिन तेरह दो सौ पैंतीस में कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड भी बढ़िया रिजल्ट दिखाता है। तो भाइयों आप पहले पानी पर माइक्रोन्यूट्रिएंट भी लगाएं और हल्का सा कोई इंसेक्टिसाइड भी लगाना चाहिए ज़रूर। तो भाइयों वीडियो आपको कैसी लगी ये कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद, नमस्कार।